हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम लेकर आए हैं गेहूं के आटे से बहुत हेल्दी और टेस्टी नाश्ता, जो सब्जियों से भरा है और खाने में स्वादिष्ट है और बहुत ही कम समय में बहुत क्रिस्पी नाश्ता बनता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। लेंगे यहाँ पे एक बड़ा सा बर्तन और उसमें डालेंगे गेहूं का आटा। इसमें डेढ़ कप डाल देंगे गेहूं का आटा और इसी के साथ डाल देंगे अजवाइन और नमक। अजवाइन डालेंगे थोड़ा सा और नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार और सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। तो ये देखिए मिल गया सारा चीज़। और इसका हम डो लगाएँगे तो डो को हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर लगाएँगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाइए और डो लगाते जाइए। तो चपाती से थोड़ा सा सख्त आटा गूंदना है हमें। तो ये सख्त आटा गुन चुका है। देखिए मैं इस तरह से दिखा रही हूँ आपको पास से। और अब इसको हम रेस्ट कराएँगे। तो इसे रेस्ट कराना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो जो आपका आटा है वो बेलते समय फट जाएगा। तो 10 मिनट के लिए रेस्ट देंगे, तब तक हम दूसरी तैयारी करेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है कुछ सब्जियाँ। तो गाजर लिया है ग्रेट करके, ये एक गाजर है। एक प्याज को लिया है बारीक कट करके, आधा शिमला मिर्च को बारीक कट करके लिया है और एक आलू लिया है मैंने ग्रेट करके। आलू को अच्छे से वॉश करके ले लिया है। तो सारी चीज़ों को एक बोल में डाल देंगे। सब्जियाँ आप अपने पसंद का कोई भी डाल सकते हैं, जो आपको पसंद हो, जो आपके घर में अवेलेबल हो, आप सारी चीज़ें इसमें डाल सकते हैं। तो सारी सब्जियों को डाल दिया है और सब्जियाँ अब हमें थोड़ा सा सॉफ्ट करना है, तो इसके लिए हमने आधा छोटा चम्मच नमक डाल दिया है और इसे हम मिक्स कर देंगे। तो इस तरह से मिला दीजिए और इसे भी हम 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि ये सब्जियाँ अच्छे से सॉफ्ट हो जाए, इसमें पानी रिलीज हो जाए। तो 10 मिनट हो चुका है और देखिए सब्जियाँ बिल्कुल सॉफ्ट हो गई है और इसमें बहुत सारा पानी रिलीज कर दिया है। मैं अभी आपको दिखाती हूँ। तो देखिए इस तरह से हम पानी को निचोड़ते जाएंगे और सब्जियों को प्लेट में रखते जाएंगे। तो इससे सारा पानी निकल जाएगा और सब्जियाँ ड्राई हो जाएगी। और इस पानी को फेंकना नहीं है, इसे आप ग्रेवी में इस्तेमाल कर सकते हैं या आप इसे आटा गूंथने समय इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब हम सब्जियों को एक बोल में डाल देंगे और इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच जीरा। इसे खाने में टेस्ट बहुत अच्छा आता है। साथ में डाल देंगे आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। आप इसके जगह पे चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं। आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर और आधी चम्मच यहाँ पे डालेंगे चाट मसाला पाउडर। ये मैंने डाल दिया है। और स्वाद के अनुसार नमक भी डाल देंगे। दो हरी मिर्च को काट के डाल देंगे और बस अब मिला देंगे इसे। सब्जियां अच्छे से मिक्स हो चुकी है और सब्जियों को अभी साइड में रख देंगे और डो को देख लेंगे। तो डो को यहाँ पे रखे हुए 10 से 15 मिनट हो चुका है। डो बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गया है और सेट भी हो गया है। तो इसे एक बार और मसल लेंगे। मसलने से बहुत ही चिकना हो जाएगा और, और डो हमारा फटेगा नहीं। इससे हम एक बड़ा लोई ले लेंगे। रोटी का डबल हमें लोई लेना है और इसे हम सूखा आटा लगा के बेल लेंगे। तो हमें रोटी जितना पतला रखना है और हमें रोटी से बड़ा बेलना है। तो देखिए मैंने एक रोटी बना लिया है बड़ा सा और इसके ऊपर अब हम स्टफिंग डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने जो सब्जियों का जो फिलिंग मैंने बना के रखा है उसे हम डाल देंगे इसमें, इस तरह से फैला देंगे और एक लेयर हम पतली लेयर बना देंगे सब्जियों का। तो बस इसे लगा के इस तरह से हम रोल करेंगे। तो रोल करते समय हम थोड़ा थोड़ा प्रेस करते जाएँगे जिससे सब्जियाँ चिपकती जाए। तो देखिए इस तरह से हमने रोल कर दिया है। तो ये लीजिए मैंने एक रोल कर दिया है और किनारों को थोड़ा सा प्रेस करके हम बंद कर देंगे। और यहाँ पे मैंने लिया है एक छन्नी, छन्नी वाला थाली है ये। तो इसी में हम स्टीम करेंगे। तो थोड़ा सा ग्रीस कर देंगे हम तेल से और इसके ऊपर हम ये रोल रख देंगे। तो ऐसे ही मैंने दूसरा रोल भी बना लिया था और इसके ऊपर हम रख देंगे दोनों रोल को। और यहाँ पे मैंने पहले से ही पानी को गर्म होने के लिए रख दिया है एक कढ़ाई में और पानी गर्म हो चुका है। अब इसके ऊपर हम जाली वाला थाली रखेंगे जिसमें हमने रोल रखा है और इसे हम रख के 10 मिनट के लिए हम ढक के पकाएंगे, स्टीम करेंगे। तो यहाँ पे 10 मिनट हो चुका है और बहुत ही बढ़िया से ये स्टीम हो चुका है। तो इसे हम निकाल के भी रख देंगे नीचे और ये ठंडा होने के लिए रखेंगे। थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे, उसके बाद ही कट करें, वरना ये टूट सकती है। तो ठंडा हो चुका है और अब हम इसको पहले हम थोड़ा-थोड़ा किनारों को कट करेंगे क्योंकि ये थाली थोड़ा सा छोटा था तो स्टीम करते समय ये मुड़ गया है। और इस तरह से हम पीस में कट कर लेंगे और देखिए कितना बढ़िया इसका लेयर आया है और सब्जियां भी अच्छे से कुक हो चुकी है। तो देखिए मैंने इसे कट कर लिया है। ऐसे ही हम दोनों रोल को कट कर लेंगे। अभी आप इस तरह से इस नाश्ते को खा सकते हैं, लेकिन आपको ज़्यादा क्रिस्पी चाहिए और, और भी थोड़ा सा टेस्टी चाहिए तो आप यहाँ पे एक लीजिए छोटा सा बोल और उसमें डालिए दो चम्मच मैदा और साथ में डाल देंगे थोड़ा सा पानी और इसे मिक्स कर देंगे। तो इस तरह से हमें गाढ़ा बैटर तैयार करना है। तो और इसके ऊपर हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे और फिर से मिक्स कर देंगे। तो ये हमारा तैयार हो गया। अब, अब एक नाश्ते का पीस लेंगे और इसमें डुबा देंगे। इससे बहुत ज़्यादा क्रिस्पी नाश्ता बनेगा और इसे हम सेलो फ्राई कर देंगे। तो पैन में मैंने तेल पहले से डाल दिया है गर्म होने के लिए और गर्म हो चुका है। एक एक करके हम नाश्ते को इसमें डाल देंगे जितना पैन में आ जाए। और थोड़ी देर के बाद देखिए मैं इसे पलट रही हूँ और कितना बढ़िया इसका कलर आया है और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बना है। तो ऐसे ही हम उलट पलट करके अच्छे से क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। तो देखिए कितना बढ़िया और प्यारा कलर आया है और बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बना है। तो इसे हम निकाल लेंगे प्लेट में। ऐसे ही हम बाकी बचे सारे नाश्ते को बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने सारे नाश्ते को बना लिया है और देखने में कितना प्यारा लग रहा है और खाने में ये बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। आप इसे केचप के साथ सर्व करिए, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। नाश्ता बहुत ज़्यादा टेस्टी बना है दोस्तों। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर के साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।